नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं आगरा जिला की तहसील BAH के गांव भगवान पुरा की, जो kainjra ghat चंबल के किनारे बसा हुआ है। आप यहाँ के हालात देख ही सकते हो, चंबल में पानी इतना ज़्यादा हो चुका है कि गांव के रास्ते और घरों में पानी आने लगा है। यहाँ के लोगों ने यहाँ से स्वच्छ जगह पर पलायन करना शुरू कर दिया है। जब चंबल में पानी छोड़ा गया है तब से यह समस्या बनी हुई है। पानी की वजह से जो हेल्प और सुविधा भी इनके पास नहीं पहुंच पा रही है। रास्ते में पानी इतना ज़्यादा भर चुका है कि ट्रैक्टर, गाड़ी, मोटरसाइकिल भी नहीं निकल पा रही हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि पानी की वजह से गांव वालों को निकलने के लिए कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है।
हाँ, गांव से निकल के जा रहे हैं अब?
हाँ हाँ, सब जा रहे हैं।
हाँ, पानी ज़्यादा बढ़ रहा है ना?
बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, यहाँ बहुत खतरा हो रहा है। हम कल हम लोग कहाँ जाएँ?
ठीक है, आपको जगह पे पहुंचा दें, ऊंचे पे जाओगे कहीं रहोगे?
आप उस जगह भी दोगे तो रह जाएंगे, नहीं तो जाई मरेंगे और क्या करें फिर।
ठीक।
दोस्तों, रास्तों में पानी भी बहुत ज़्यादा भर चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, और यहाँ तक कि मोटरसाइकिल भी निकल नहीं पा रही है और लोगों ने अपने घरों से पलायन करना शुरू कर दिया है और वो ऊंचे-ऊंचे स्थानों की तलाश कर रहे हैं। आप देख सकते हो गांव की एक झलक। ये ट्रैक्टर में अपना सामान ले जाने की तैयारी कर रहे हैं गांव के लोग। अब इनके लिए ऊंचा स्थान ही इनके रहने का स्थान रहेगा। दोस्तों, इस समय ये बहुत ही दयनीय स्थिति है, जिसमें हर तरीके से किसान का नुकसान ही नुकसान है। किसानों की फसल तक बर्बाद हो चुकी है और यहाँ पर ऊंचे स्थान पर इनको एक झोंपड़ी सी बनाकर रहना पड़ेगा। आप देख ही सकते हो कि गांव के लोग किस कदर ऊंचे स्थान पर अपनी व्यवस्था में लगे हुए हैं।